हेलो दोस्तों, Free Indian Coaching में स्वागत है। और आज की इस वीडियो में आपको गणित का प्रैक्टिस टेस्ट पेपर, जो कि थर्ड पेपर है, यानी कि प्रैक्टिस पेपर थर्ड कह सकते हैं इसको, राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण के जो आपके पेपर होने वाले हैं और सेकंड फर्स्ट हो चुके थे और अब थर्ड होने वाले हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में आपको गणित का कक्षा दसवीं का कंप्लीट सॉल्यूशन के साथ आपको बताने वाले हैं। प्रश्न क्रमांक एक से सत्तर तक का सभी प्रश्नों का आपको सॉल्यूशन बताएंगे, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। और इसके पहले हम लोग विज्ञान और सामाजिक विज्ञान का सॉल्व कर चुके थे और वो वीडियो भी आपको प्रोवाइड कर दिए गए हैं, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, आप जाकर देख सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न क्रमांक एक से, ठीक है। तो भाई ध्यान से देखते रहिएगा क्योंकि वीडियो लंबा होने वाला है। ध्यान से देखिए, गणित का पेपर है, ठीक है, तो ध्यान केंद्रित कीजिए। यहाँ पर देखिए प्रश्न क्रमांक एक में पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या जीरो दशमलव जीरो फाइव के निकटतम है। अब भाई यहाँ पर बताना है, देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। अब इसमें से देखिए चार ऑप्शन में से सी नंबर का सही होगा, बट कैसे होगा तो सॉल्व करके देखना पड़ेगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या है जो जीरो दशमलव जीरो फाइव के निकटतम है, तो सी नंबर का एकदम सही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में दूसरे नंबर का है, नीचे दी गई आकृति का क्षेत्रफल क्या होगा। अब देखिए यहाँ पर क्षेत्रफल निकालना है, जिसमें देखिए एक भुजा सात सेंटीमीटर, दूसरी सात सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर, नौ सेंटीमीटर, चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। तो इसमें से आप बी नंबर का आंसर लगा दीजिएगा, सैंतालीस सेंटीमीटर स्क्वायर सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हुए देखिए यहाँ पर प्रश्न क्रमांक तीसरा दिया हुआ है कि यदि यहाँ पर देखिए त्रिभुज निन्यानवे से बड़ा एक पूर्णांक हो तो निम्न में से किस व्यंजक का मान सबसे अधिक है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो देखिए भाई ध्यान से, इसका ए नंबर का सही हो जाएगा, एक दो तीन चार, और यहाँ पर देख सकते हो भाग के तो निन्यानवे बटे त्रिभुज दिया गया है, ठीक है। तो ए नंबर का आंसर लगा दीजिएगा आप। फोर्थ फोर्थ क्वेश्चन है, इनमें से किस संख्या युग्म के बीच एक परिमेय संख्या मिल सकती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो चार ऑप्शन में से आपको क्या लगाना है। आप भाई देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर इसका आंसर आप डी नंबर का लगा दीजिएगा, ठीक है, फर्स्ट सेकंड थर्ड सभी, तो डी नंबर का आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हुए आगे देखिए क्वेश्चन फाइव है, तो इसमें दिया हुआ है कि देखिए यहाँ पर दिखाए गए चित्र में पी क्यू आर एस एक समांतर चतुर्भुज है और आर एस टी यू एक सम चतुर्भुज है। तो यहाँ पर देख सकते हो ये कोण Q P S equal to sixty six और कोण R T U equal to three seven यानी कि सैंतीस डिग्री दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बताना है कोण पी एस ओ का मान कितना है। तो देखिए चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, अब बताइए इसमें से कौन सा कोण होगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा, यहाँ पर इसका आंसर आपको बी नंबर का लगा देना है, चालीस डिग्री, ठीक है, ठीक है, चालीस अंश बोल सकते हैं इसको, चालीस अंश, ठीक है। अब छठवां देख लीजिए, four x square plus y square plus x y को पूर्ण वर्ग बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा।
तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो देख सकते हो आप छठे में का बी नंबर का एकदम सही हो जाएगा, थ्री एक्स वाई जोड़ना, ठीक है। अब सातवां देख लीजिए, निम्नलिखित में ऐसे कौन सा विकल्प लगभग तीस परसेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर इसके चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसमें से आप लगा दीजिएगा डी नंबर का, ठीक है ना। तो 205 सेंटीमीटर में बासठ सेंटीमीटर, ठीक है, तो डी नंबर का एकदम सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हुए आठवां क्वेश्चन देख लीजिए और इसमें से आपको देखिए सी नंबर का लगाना है, चार एक्स बटे नौ हो जाएगा, ठीक। फिर इसके बाद में नौवां देख लीजिए, इसमें दिया हुआ है तार की जाली के एक टुकड़े से बेलनाकार पेड़ रक्षक बनाया गया है जिसकी ऊंचाई 121 सेंटीमीटर है, जैसा कि नीचे दिखाया गया है। तो आप नीचे देख सकते हो और इसमें से देखिए भाई, इसमें से आपको बी नंबर का आंसर लगा देना है, तीन सौ छियालीस दशमलव पाँच वर्ग सेंटीमीटर, ठीक है, तो लगा दीजिएगा आप बी नंबर का। इसके बाद दसवां क्वेश्चन आता है, इसको सॉल्व करना है आपको। तो एक बटे एक्स इक्वल टू चार भागित कोष्टक में थ्री एक्स माइनस सात दिया हुआ है, यहाँ पर एक्स का मान बताना है, ठीक है। तो एक्स का मान कितना आएगा, माइनस सात आएगा, यहाँ पर माइनस सात आएगा, यानी कि ए नंबर का आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हुए देखिए ग्यारहवां क्वेश्चन है। अब ग्यारहवें क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, नीचे दिए गए एल एम एन ओ एक चतुर्भुज इस प्रकार है कि कोण एल कोण एम कोण एन दिए गए हैं, प्रत्येक का माप है जो एट्टी एट्टी सेल्सियस एट्टी डिग्री कह सकते हो आप, ठीक है, अस्सी डिग्री से कम है। तो एक्स से चिन्हित कोणों की माप निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प हो सकता है जो कि एक्स से चिन्हित है, यानी कि यह देख सकते हो इसका माप बनाना है, ठीक है। तो फिर इसका माप होगा बी नंबर का, ठीक है, आप बी नंबर का लगा दीजिएगा, एकदम सही होगा 200 सेल्सियस। इसके बाद क्वेश्चन ट्वेल्व की बात करते हैं, यानी कि क्वेश्चन बारह है जो कि यदि एम एक प्राकृतिक विषम संख्या को निरूपित करता है तो निम्नलिखित में से कौन सा व्यंजक एक सम संख्या है। चार ऑप्शन आपके सामने प्रकट है, यानी कि स्क्रीन पर आप देख सकते हो। अब बताइए इसमें से कौन सा सही होगा। तो इसमें से डी नंबर का आंसर है जो M square plus ninety nine यानी कि निन्यानवे दिए हुए हैं, तो डी नंबर का आंसर एकदम सही हो जाएगा, ठीक है। अब तेरहवां क्वेश्चन है, तेरहवां क्वेश्चन को ध्यान से देख लीजिए। नीचे दिखाई गई संख्या रेखा में बिंदु क्यू माइनस थ्री और माइनस चार एक मध्य बिंदु है, निम्नलिखित में से कौन सा भिन्न बिंदु क्यू और माइनस चार के बीच स्थित है। अब आप ध्यान से देखिए, संख्या रेखा है जिसमें एक क्यू बिंदु है, देखिए यहाँ पर माइनस माइनस की संख्याएँ दी हुई हैं। अब आपको बताना है कि क्यू माइनस तीन और माइनस चार का मध्य बिंदु है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा बी नंबर का, क्या होगा, बी होगा, ठीक है। तो इसका आंसर आप बी लगा सकते हो। इसके बाद में देखिए बी नंबर का इसका आंसर हो गया। चौदहवां क्वेश्चन ध्यान से देखिए और चौदहवें क्वेश्चन का डायरेक्टली आप आंसर लगा सकते हो ए नंबर का, ठीक है। ग्यारह बटे पचास आएगा, चाहो तो आप सॉल्व करके देख लीजिए, ठीक है। क्वेश्चन जो भी इसमें दिए गए हैं सभी के सभी आपको सॉल्व करना है। सॉल्व क्यों करना है, क्योंकि अभी आपके अर्धवार्षिक पेपर आने वाले हैं, ठीक है। तो इसमें आपकी हेल्प हो जाएगी। यदि आप इन सभी प्रश्नों को अच्छे से सॉल्व कर लेते हो तो आपके बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो कि इसमें से रिपीट होने वाले हैं, ठीक है। और इस प्रकार की कुछ संख्या चेंज होकर क्वेश्चन आएंगे, तो यदि आप इन सभी सत्तर क्वेश्चन को एक बार अच्छे से बैठकर सॉल्व कर लेते हो, सभी को लगा लेते हो, तो आपके अर्धवार्षिक और वार्षिक पेपर अच्छे जाने वाले हैं, ठीक है। तो इन सभी क्वेश्चन, ये प्रैक्टिस टेस्ट पेपर का यही मतलब है ताकि आपकी तैयारी करवाई जाए, ठीक है। तो वही ध्यान से इन सभी क्वेश्चन को अच्छे से याद कीजिए, ठीक है, सॉल्व करके देखिए जो सॉल्व करने लायक है, ठीक है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन पंद्रहवां क्वेश्चन है। पंद्रहवां क्वेश्चन देखिए ने दिया गया है, यदि पी एक पूर्ण संख्या हो तो निम्नलिखित में से कौन सा व्यंजक के पूर्ण वर्ग और पूर्ण घन दोनों हैं। तो यहाँ पर आप इसका आंसर सी नंबर का एकदम सही लगा सकते हो, ठीक है। अब सोलहवां क्वेश्चन देख लीजिए और सोलहवां क्वेश्चन का आंसर आप बी नंबर का लगा दीजिए, डायरेक्ट बी नंबर का सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हुए प्रश्न क्रमांक सत्रह की बात कर लेते हैं। नीचे दिखाए गए बेलनाकार और घनाभाकार के पत्थरों की ऊंचाई बताना है यहाँ पर, ठीक है।
पता हमको
तो यहाँ पर ऊंचाई बताना है तो भाई देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं। क्वेश्चन को बस ध्यान से पढ़ लीजिएगा, आसान है क्वेश्चन, ठीक है। और इसका आंसर सी नंबर का लगा दीजिए आप, दो सौ इकतीस वर्ग सेंटीमीटर। अठारहवां है, नीचे दिया गया समीकरण देखें। अब इस समीकरण को आपको कंप्लीट करना है, ठीक है। अब इस कोष्टक में क्या आएगा वो बताना है, क्या आएगा इसमें, और इक्वल टू वन हो जाए ताकि, ठीक है। तो चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, तो इसका आंसर बताइएगा सी नंबर का हो जाएगा, ठीक है, चार बटे नौ, ठीक है, चार बटे नौ पे माइनस तीन की पावर हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर प्रश्न क्रमांक उन्नीस और बीस के जवाब नीचे दिए गए आयत चित्र के आधार पर देना है, यानी कि नीचे देख सकते हो आप एक आयत चित्र दिया हुआ है, ठीक है।
वो वीडियो बनाना मैंने बना लिए थे।
तो इसमें आप बात करते हैं कि इसका आंसर क्या होगा, तो ध्यान से देख लीजिए आप इस पहले ग्राफ को, फिर उन्नीसवां क्वेश्चन आपको रीड करना है, अच्छे से पढ़ना है।
दो बना लिए मैंने तीसरा बना रहा हूँ।
और इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि हेल्थ क्लब में कितने प्रतिशत लोग अपने व्यायाम समय का साठ परसेंट से कम समय जॉगिंग में व्यतीत करते हैं, ठीक है।
दो बना लिए। कहाँ जा रहे हो
तो फिर इसका आंसर होगा डी नंबर का, क्या होगा, डी नंबर का होगा चालीस परसेंट।
कहाँ
अब क्वेश्चन नंबर बीस की बात कर लेते हैं, इसमें दिया हुआ है आयत चित्र के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही होगा।
हमारे पापा हैं।
तो देखिए आयत को तो आपने देख लिया होगा, अब इसमें से बताइए कौन सा सही होगा। तो देखिए ध्यान से देख लीजिए, इसका आंसर होगा डी नंबर का, ठीक है।
अब पता नहीं।
डी नंबर का एकदम सही हो जाएगा कि पांच लोग अपने व्यायाम समय का बीस परसेंट से चालीस परसेंट समय जॉगिंग में व्यतीत करते हैं, ठीक है।
पता नहीं बस अकेले
चलिए आगे बढ़ते हुए प्रश्न क्रमांक इक्कीस देख लेते हैं।
वापिस।
इसमें दिया हुआ है अरुण के गुल्लक में कुछ पैसे थे, उसमें से बीस रुपये गुल्लक में और डाले तो कुछ कुल राशि पी अपॉन टू परसेंट बढ़ जाती है। अरुण द्वारा पी रुपये में डाले गए गुल्लक में कितने पैसे थे? तो देखिए बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है और इसका आंसर होगा ए नंबर का, क्या होगा, ए नंबर का दो सौ रुपये। बाईसवें क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, इसका आंसर आप डायरेक्ट बी नंबर का लगा दीजिए, दो दशमलव चार किलोमीटर आंसर हो जाएगा। इसके बाद में तेईसवां है, नीचे दिए गए चित्र को देखें, चित्र को ध्यान से देखिएगा और इसमें देखिए समरूपता दी गई है, समरूपता की शर्त है, कौन सी शर्त सही नहीं हो सकती है तो बताना है यहाँ पर, ठीक है। तो इसका आंसर होगा आपका सी नंबर का, ठीक है। आप सी नंबर का Q P equal to R S लगा सकते हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हुए चौबीसवां क्वेश्चन देखते हैं। नीचे दिखाए गए तो ठोस एक समान घनों से मिलाकर बनते हैं, चित्र वन और चित्र टू देख सकते हो आप, ठीक है। अब चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, तो बताइए अब कौन सा सही होगा। तो देखिए इसका आंसर होगा सी नंबर का। क्या होगा? सी नंबर का एकदम सही हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं पच्चीसवें क्वेश्चन की, ठीक है, जिसमें जादूगर के ऊपर क्वेश्चन है कि एक जादूगर ने एक से सौ तक के संख्या कार्ड को एक पंक्ति में सही क्रम में रखा है। उसने एक चाल चली जिसमें से उसने वो सभी कार्ड गायब कर दिए जिसमें से सात अंक था और क्रम में आगे के कार्ड में की जगह ले ली। तो देखिए यहाँ पर इसका आंसर आपको बता देना है, ध्यान से देख ली-, देख लीजिए एक बार। तो ए नंबर का सत्तर हो जाएगा इसका आंसर। अब इसके बाद आगे बढ़ते हुए छब्बीसवां क्वेश्चन आता है जिसका आंसर होगा ए नंबर का एक सौ अठारह, ठीक है। चलिए आगे देखिए सत्ताईसवां क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िए, थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है और इसका आंसर अब भी पच्चीस सेंटीमीटर यानी कि पच्चीस मीटर लगा सकते हो, सेंटीमीटर नहीं मीटर में दिया गया है, ठीक है। इसके बाद में अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, तो अट्ठाईसवां क्वेश्चन को ध्यान से देखिए और इसका आंसर ए नंबर का होगा, आठ परसेंट होगा एकदम सही आंसर। उनतीस की बात कर लेते हैं तो उनतीसवें क्वेश्चन का आंसर है जो वो सी नंबर का होगा, ठीक है। यह दस दशमलव पाँच बढ़ गया। अब तीसवां क्वेश्चन दिया हुआ है तो इसका आंसर आप डी नंबर का लगा सकते हो, डी नंबर का एकदम सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो तीसवें का डी लगा दीजिएगा। इसके बाद में इकतीसवां क्वेश्चन है तो इसे भी ध्यान से पढ़ लीजिए और इसका आंसर आप बी नंबर का लगा दीजिए। क्या लगाना है? बी नंबर का, ठीक है, पचास परसेंट, ठीक है। अब ध्यान से देखिए नीचे, नीचे दिए गए जानकारी के आधार पर प्रश्न बत्तीस से तैंतीस के उत्तर देना है। इस जानकारी को ध्यान से पढ़िए, इस पैराग्राफ को, ठीक है। इसे पढ़ने के बाद बत्तीसवें क्वेश्चन में पूछा गया है, यदि टीम क्यू द्वारा खेला गया कोई भी मैच बराबरी पर खत्म नहीं हुआ तो टीम आर के अंक कितने थे, ठीक है। तो देखिए इसका आंसर होगा डी नंबर का, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर का एकदम सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हुए देखिए तैंतीसवें क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो इसमें ध्यान से क्वेश्चन को आप पढ़ लेते हो तो देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, यदि टीम क्यू और टीम एस के बीच में मैच बारी पर ख़त्म होता है तो टीम क्यू और टीम आर के बीच का मैच का परिणाम क्या था बताना है यहाँ पर। तो देखिए भाई इसका आंसर होगा तैंतीसवें नंबर का, ध्यान से देख देख लीजिए। तो इसका आंसर आप सी नंबर का लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, सी नंबर का सही होगा। अब चौंतीसवां देख लीजिए और इसका आंसर लगा दीजिएगा बी नंबर का। क्या होगा? बी होगा आर आर बटे फोर और आर एच। अब पैंतीसवां क्वेश्चन देख लीजिए और इसका आंसर आप डी नंबर का लगा दीजिए, G plus H minus one होगा, ठीक है। अब छत्तीसवां आता है जिसमें आकृति यानी कि पैटर्न दिए गए हैं, पैटर्न के हिसाब से इसमें से बता दीजिए कौन सा सही होगा। तो भाई इसका आंसर होगा छत्तीसवें का डी होगा। क्या होगा छत्तीसवें का? डी होगा, ठीक है। तो डी नंबर का आंसर ये वाला लगा सकते हो आप। अब सत्ताईस सैंतीसवां देख लीजिए, सैंतीसवें क्वेश्चन में देखिए आप ध्यान से क्या पूछा गया है और इसका आंसर आपको लगा देना है डी नंबर का, ठीक है। डी नंबर का सही हो जाएगा। इसके बाद में अड़तीसवां आता है, तो अड़तीसवां क्वेश्चन काफ़ी इजी क्वेश्चन है, तो इसका आंसर आप बी नंबर का लगा दीजिए, बट इसको सॉल्व करके यार ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि हो सकता है आपके वार्षिक एग्जाम है या फिर अर्धवार्षिक एग्जाम है, जिसमें से देखिए संख्या बस चेंज कर दी जाए, बाकी का सेम क्वेश्चन रह के बस संख्या बस चेंज कर दी जाए तो आप पर बनना चाहिए। इसलिए आपको मेथड सीखना है, ना कि सवाल रटना है। क्या करना है, मेथड सीख लेना है कि इस प्रकार के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखिए उनतालीसवां क्वेश्चन है। देखिए त्रिकोणमिति से क्वेश्चन लिया हुआ है तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है, इसका चार बटे तीन आंसर आएगा, ठीक है। ए नंबर का आंसर लगा सकते हो आप। इसके बाद में चालीसवां क्वेश्चन है, तो चालीसवां क्वेश्चन में दिया हुआ है किसी समचतुर्भुज के विकर्णों की लंबाई है जो आठ सेंटीमीटर है और छः सेंटीमीटर है, तो उस समचतुर्भुज की भुजा बताना है भाई यहाँ पर। तो इसकी भुजा क्या होगी, तो इसमें आप देखिए डी नंबर का पाँच सेंटीमीटर लगा दीजिए, एकदम सही हो जाएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इकतालीसवां क्वेश्चन। दो पासों की एक अकेली उछाल में दोनों पासों पर प्राप्त संख्याओं का योग है जो ग्यारह प्राप्त करने की प्रायिकता बताना है, तो प्रायिकता से क्वेश्चन लिया हुआ है और इसका आंसर आपको एक बटे अठारह लगा देना है, यानी कि ये नंबर का सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए बयालीसवां क्वेश्चन देख लीजिए और इसमें दिया हुआ है दस संख्याओं का माध्य दस है, यदि दो संख्याएँ चार बार छः को क्रमशः छः एवं चार से बदला दिया बदल दिया जाए तो नया माध्य क्या होगा फिर, तो नया माध्य है जो वो होगा दस, यानी कि बी नंबर का आंसर हो जाएगा। अब तैतालीसवां देखिए और इसमें बीसवां पद बताना है भाई, इस प्रकार के क्वेश्चन को रट के जाइएगा, ठीक है। अभी आपके जो अर्धवार्षिक या वार्षिक होंगे इसमें ये गारंटी के साथ क्वेश्चन आएगा कि बीसवां पद, पंद्रहवां पद, दसवां पद, अठारहवां पद ज्ञात कीजिए, इस प्रकार के क्वेश्चन जरूर आएगा। तो इसको आपको सॉल्व करके देखना है कि इस प्रकार के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। तो इसका आंसर आप सी नंबर का लगा दीजिए, ठीक है, तिरसठ होगा। चवालीसवां देख लिए देख लीजिए और इसका आंसर आप एकदम सही बी नंबर का होगा, तो बी नंबर का लगा लीजिए, ठीक है, तो सही हो जाएगा बी नंबर का, ठीक है। अब आगे बढ़ते हुए देखिए पैंतालीसवां क्वेश्चन देख लीजिए। पैंतालीसवां क्वेश्चन का सी नंबर का आंसर बारह सेंटीमीटर आएगा, आप आसानी से इसे लगा दीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हुए छियालीसवां क्वेश्चन आता है, तो इसका आंसर बताते हैं आपको, ए नंबर का होगा छियालीसवें का। फिर आता है सैंतालीसवां क्वेश्चन, तो इसका क्या होगा, सी नंबर का आंसर सही होगा, पच्चीस सेंटीमीटर। अड़तालीसवां आता है तो इसका सी होगा, ठीक है, समान होगा। फिर उनचासवां आता है तो इसका ए नंबर का केंद्रक हो जाएगा, क्योंकि इसमें पूछा गया है किसी त्रिभुज के तीनों माध्यिकाओं का संगामी बिंदु बताना है, तो केंद्रक ही तो होता है, आपने जरूर पढ़ा होगा यदि अभी तक आपने मैथमेटिक्स पढ़ी है तो।
केंद्रक होगा इसका, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हुए प्रश्न में देखिए, प्रश्न क्रमांक पचासवां है, पचासवें का आंसर आप सी नंबर का लगा लीजिएगा, ठीक है। अब इसके बाद में इक्यावन है तो इसका डी नंबर का लगा लीजिए, इक्यावन का डी होगा। इसके बाद में बावन है तो इसका सी हो जाएगा, ठीक है, क्या होगा, सी होगा। इसके बाद में तिरपन है तो इसका क्या होगा, डी होगा, तिरपन का डी होगा, ठीक है, ध्यान रखना है, तिरपन का डी होगा। और चौवन है तो भाई चौवन का होगा बी, क्या होगा, चौवन का बी होगा। इसके बाद में पचपन है तो इसका ए होगा, ठीक है, माइनस छियानवे। इसके बाद आगे बढ़ते हुए देखिए यहाँ पर छप्पन, तो यहाँ पर देख सकते हो छप्पन, तो इसका होगा बी, क्या होगा, बी। इसके बाद में संतावन है तो इसका डी हो जाएगा, डी नंबर का लगा सकते हो आप। अंठावन बा है तो इसका बी नंबर का होगा, ठीक है। इस प्रकार के क्वेश्चन अब देख लीजिए उनसठ में आता है तो इसका आंसर आप ए नंबर का लगा दीजिए, चार सही होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एनवा पद ज्ञात करना है साठवें क्वेश्चन में। मैंने आपसे कहा था कि इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत सारे गारंटी के साथ आते ही आते हैं, ठीक है, अर्धवार्षिक हो चाहे वार्षिक हो, कोई भी परीक्षा हो। तो देखिए यहाँ पर एनवा, वहाँ पर आपको बीसवां पद ज्ञात करना था, यहाँ पर एनवा पद ज्ञात करना है, क्वेश्चन बिल्कुल सेम है, ठीक है। तो इसका आंसर आप लगा सकते हो बी नंबर का, ठीक है, बी नंबर का टू एन प्लस थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार क्या क्वेश्चन को आप करके देख लीजिए एक बार। इसके बाद में इकसठवां है तो इसका डी नंबर का आंसर लगा दीजिए इकसठवां का, ठीक है। इसके बाद में बासठ है तो बासठ का आपको लगाना है ए नंबर का, ठीक है। इसके बाद में तिरसठ आता है तो इसका भी आपको क्या करना है, तिरसठ का बी नंबर का लगा देना है, ठीक है। क्या करना है, तिरसठ का बी नंबर का लगा देना है। अब बात करते हैं चौंसठवां क्वेश्चन, जिसमें से निम्नलिखित में से असत्य कथन है, तो इसका बी नंबर का आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी नंबर का होगा। इसके बाद में पैंसठ है तो इसका सी हो जाएगा, पैंसठ का क्या होगा, सी होगा। छियासठ है तो इसका क्या होगा, इसका भी बी हो जाएगा, छियासठ का बी हो जाएगा। सड़सठ देख लीजिए, सड़सठ का सी हो जाएगा। इसके बाद में अड़सठ देख लीजिए, अड़सठ का क्या हो जाएगा, तो देखिए यहाँ पर अड़सठ दिया हुआ है, इसका ए नंबर का हो जाएगा। इसके बाद में उनहत्तर है तो इसका क्या होगा, बी होगा। इसके बाद में सत्तर है तो इसका क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार देख सकते हो आप सत्तर क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो चुके हैं। और इस वीडियो को बनाने का मकसद यही था कि आप लोगों को बताया जाए कि भाई इसमें जो क्वेश्चन रखे गए हैं सभी क्वेश्चन आप अच्छे से सॉल्व करके देखिए, और इस प्रकार के और भी क्वेश्चन बुक में जो दिए गए हैं उनको भी साथ में सॉल्व कर लीजिए ताकि आपकी वार्षिक पेपर की अभी से तैयारी हो जाए। साथ ही साथ आपकी जो अर्धवार्षिक पेपर आने वाले हैं, भाई ऑफलाइन पेपर होते हैं, अब तो नकल तो होती नहीं है, यानी कि घर से पेपर तो होते नहीं है, तो आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, तभी आप टेंथ बोर्ड, बोर्ड में अच्छे मार्क्स ला पाओगे, ठीक है। यदि आपको नाइन्टी प्लस मार्क्स लाना है तो इन सभी जो आपके टेस्ट हो रहे हैं ठीक है। इन सभी टेस्ट पेपर को अच्छे से सॉल्व कीजिए।
बात सुनो।
इसके अलावा आप बुक में से पढ़िए, N C E R T book में से पढ़िए, ठीक है।
आपसे बात था गुलबा गुल खबर।
और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, अदर सब्जेक्ट की वीडियो आपको देखना चाहते हो जो कि NAS paper है, ठीक है, राष्ट्रीय सर्वेक्षण पेपर, ठीक है, तो वो भी आप देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है आपको, नीचे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हो आप, या फिर Free Indian Coaching पर डायरेक्ट चला जाए चले जाइए।
क्या? तो भूल नहीं याद
आपको देखिए रेगुलर वीडियो पर क्लिक करोगे बहुत सारे वीडियो दिए गए हैं, आप कोई भी वीडियो देख लीजिए, ठीक है, NAS paper दिए हुए। Thank you. तो वीडियो को शेयर जरूर करें और चैनल पर पहली बार आए तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए भाई। Thank you.